हेलो मेरे प्यारे बच्चों, देखो आज हम सीखेंगे F L E law. F L E क्या होता है हमारा?
Simple mnemonic device that you can use to or learn more about
क्या होता है हमारा ये? फलक्रम, load and effort. अब ये कैसे सीखेंगे हम लोग, आइए देखते हैं जरा। तो हम लोग देखेंगे कि हमारे पास क्या होता है, एक होता है लीवर, एक होता है हमारे पास फलक्रम, और हमारे पास इधर से क्या होता है एफर्ट।
A lever is near the bases
तो कैसा करते हैं हम, यहाँ पे एक एफर्ट लगाते हैं और यहाँ ये फलक्रम हमारा होता है जो बैलेंस कर रहा होता है, एंड then ये लोड है जो लोड क्या कर रहा होता है, उठा रहा होता है। ठीक है, अगली बात समझते हैं जरा कैसे ये हमारे तीन टाइप्स के होते हैं। कैसे होते हैं? तीन टाइप्स के। अच्छा ये देखिए, जैसे जो मशीन है, ये मशीन जो बड़ी बड़ी मशीन है, ये कैसे काम करती हैं? इसी प्रिंसिपल पे काम करती है, लीवर वाले प्रिंसिपल पर काम करती हैं। कैसे काम करती हैं देखते हैं। देखिए बड़ी बड़ी ये मशीन तो बहुत छोटी सी होती हैं, मगर ये बड़ी बड़ी हैवी वेट्स ऑफ मशीन्स को क्या कर लेती हैं, उठा लेती हैं और इधर से उधर डिस्प्लेस कर लेती हैं। तो ये कैसे काम करती हैं, लीवर पे ही काम करती हैं। अगली बात करते हैं, ये हमारे थ्री टाइप्स के होते हैं।
Levers are also found in the human body.
कैसे थ्री टाइप्स के होते हैं तो आइए जानते हैं थ्री टाइप्स के कैसे होते हैं।
The way a lever works is that
फर्स्ट क्लास लीवर होता है, and this is second class lever होता है, and this is third class lever होता है।
force is applied
Then first class lever balance lever होता है। कैसा बैलेंस लीवर?
the load the
हमारे ये बैलेंस में मिड ऑफ द रखा होगा, एंड then ये इधर हम एफर्ट लगाएंगे और हमारा लोड क्या होगा, ऊपर की ओर जाएगा।
It's the position of these three distinguishes the type of classes of lever.
Then next,
There are three classes of levers. First,
that is first class lever and that is second class lever and that is third class.
with a first class lever, fulcrum is on on one side and the load is on
जैसा ये देखिए, ये आपने बचपन में खेला होगा, जैसे कि आपने बचपन में खेला होगा सीसा वाला, छोटे बच्चे खेलते हैं ना, एक तरफ होता है छोटा बच्चा बैठा होता है, दूसरी तरफ बैठा होता है, और हम लोग क्या करते हैं इसमें कि एक तरफ वो नीचे से फोर्स लगाता है, फिर वो ऊपर जाता है, फिर वो लगाता है फोर्स, फिर वो सामने उसके अपोजिट वाला क्या करता है, बाहर ऊपर जाता है। तो ये सब जो भी चीज़ें हैं ये आप कैसा है फिजिक्स पर ही देख रहे हो, सारे प्रिंसिपल जो भी आस, आपके आसपास जो भी सब कुछ है वो फिजिक्स पर ही काम कर रही है। एंड आगे बढ़ते हैं हम लोग फिर से, ये हमने देखा फर्स्ट क्लास लीवर, ठीक है।
Example,
आगे आइए, ये भी फर्स्ट क्लास लीवर का एग्जाम्पल है, एक सीजर जो काम करती है, ठीक। अगला देखते हैं, बहुत अच्छा है, एक ये हमने देखा जो इसको होता है, ये भी हमारा एफर्ट फलक्रम पे काम करता है।
second class
देन ये भी एक एग्जाम्पल, ये सेकंड क्लास लीवर का एग्जाम्पल है कि यहाँ पे आपने देखा कि आपका ये कॉर्नर पे रखा है फलक्रम, और आपका जो एफर्ट है वो यहाँ से ऊपर से लगा रहे हैं, आपका लोड नीचे कर रहा है। तो देखिए ये मशीन, जैसे ये सेकंड क्लास लीवर है, स्टेपलर आप यूज़ करते हो जो, ठीक है।
A third class lever has a bolt
ये आप, अब आप क्या आते हैं थर्ड क्लास लीवर पर आ जाते हैं। चलिए, third class लीवर होता है, कैसे काम करता है, हमारा जो एफर्ट होता है वो मिड ऑफ द होता है, लोड हमारा कॉर्नर पर होता है एंड लास्ट कॉर्नर पे हमारा फलक्रम रखा होता है।
on one end, the force in the middle, and the load on the other.
ओके, आगे बढ़ते हैं।
For example, This hockey stick.
जैसे हॉकी स्टिक एग्जांपल इसका कैसा हो गया, हॉकी स्टिक। या फिर हमारा ये जो ये देखो एक झाड़ू टाइप का लिए हुए, झाड़ू दिख रही है ना, झाड़ू है ऐसे लिए हुए, ये क्या कर रहा है देखो यहाँ पे इसका लोड है, यहाँ लोड से उठा रहा है, ठीक है, यहाँ एफर्ट वो लगा रहा है, ये आपका कैसा हो गया, थर्ड क्लास लीवर हो जाता है, ठीक। ये बात आप बहुत अच्छे समझ गए होगे। हैमर देखिए वैसे काम करता है, ये आपका फलक्रम, ये आपका एफर्ट, ये आपका लोड, कैसे काम करता है। अगर किसी हैमर से हम किसी नीडल को ठोकते हैं तो कैसे काम करते हैं, देखो फलक्रम ये हमारा साइड का है, बैलेंस कर रहा है, एफर्ट हम ऐसे पकड़, ऐसे हथौड़े से लगा रहे हैं, एंड then load कहाँ पे जा रहा है, वर्क कहाँ पे कर रहा है, लास्ट के कॉर्नर पे। तो ये आपका कैसा हो गया, थर्ड क्लास लीवर हो गया। चलिए आगे आते हैं, देखते हैं।
Now let's use a mnemonic device to help you remember the
अरे हम और हमारे बॉडी में भी लीवर्स होते हैं, तो ये कैसा नियम याद रखेंगे हम लोग, F L E one two and three, fulcrum, load and effort.
First, you write out F L E. Next, you write
तो अब बन गए आप लोग मैकेनिक, आप लोग ने सीख ली पूरी mechanics.
the letters stand for load, and effort.
F for fulcrum, L for load, E for effort, that is your. तो आइए चलिए देखते हैं अब इसको हम लोग कि ये प्रैक्टिकली वर्क करती है, जैसा कि आप लोगों को मैंने पढ़ाया। अब आइए इसका प्रैक्टिकल एग्जांपल करके देखते हैं। कैसे देखेंगे हम लोग, हमारे पास कुछ सिस्टम्स हैं और उसको हम लोग प्रैक्टिकली देखेंगे कि वर्क करती भी है नहीं करती है। सिर्फ मैंने इसको दिखा दिया, बना दिया और आप लोगों ने देख लिया कि हाँ ऐसे काम करती है। चलिए आइए देखते हैं। तो देखिए हमारे पास क्या है कि एक फलक्रम रखा है, एक हमारे पास रॉड है एंड then हमारे पास क्या है, एक हेलमेट है। वेट मान लेते हैं इसको, कुछ इसका होगा टू के जी या अप्रॉक्स थ्री के जी, डजेंट मैटर, ठीक है। आइए देखते हैं। तो इसको हम क्या करेंगे, फर्स्ट हम एक एग्जाम्पल आपको करके देखेंगे कि हाँ ये वर्क करता है या नहीं करता है। तो देखिए अगर मैं यहाँ पर, मैंने क्या किया, यहाँ पे एक अपना लोड टांग दिया, लोड हमारा हो गया, ये हमारा क्या हो गया, फलक्रम हो गया। एंड then effort हम कहाँ से लगाएंगे, यहाँ से एफर्ट लगाएंगे। और जब हम यहाँ से एफर्ट लगाते हैं तो देखो हमने यहाँ से नीचे था, जैसे मैंने एफर्ट लगाया, फोर्स लगाया, ये क्या हो रहा है, ऊपर की ओर आ गया। तो हाँ फिजिक्स वर्क करती है, करती है, बिल्कुल करती है वर्क। कैसे कर रही है? एंड then अगर हम इसको जितना आगे शिफ्ट करेंगे, अगर हम इसको इधर शिफ्ट करते जाएंगे तो हमारी जो पावर है, ताकत है, वो ज़्यादा लगेगी। यानी कि लीवर जितना हम दूर रखेंगे उतना ही वो क्या होगा, जितना हम इसको दूर रख रहे हैं, इसको दूर रख रहे हैं, हमें एफर्ट ज़्यादा लगाना पड़ेगा। और जितना ही लोड के पास फलक्रम को रखेंगे उतना ही हमें फोर्स यहाँ पे कम लगाना पड़ेगा। तो तुम लोगों ने देखा होगा अपने गाँव में, कभी किसी का गाँव हो तो देखा होगा, वहाँ पे क्या होता है, हैंड पंप लगे होते हैं। हैंड पंप का जो लीवर होता है वो क्या होता है, काफ़ी बड़ा होता है। बड़ा इसलिए होता है ताकि जो फोर्स है वो ज़्यादा लग, कम एफर्ट लगा करके ज़्यादा लोड निकाला जा सके, यानी पानी को ज़्यादा निकाला जा सके, ठीक है। तो आपको समझ में आया कि लीवर कैसे वर्क करता है। हो गया सर, फर्स्ट क्लास था।